नमस्कार दोस्तों, Sadhana's basket चैनल पर आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम Kalakand बनाएंगे जो एकदम से दानेदार सी बनेगी। ये बनाना बहुत आसान भी है और इसमें बहुत ही कम सामान भी लगते हैं। इसके लिए हमने दो लीटर फुल क्रीम दूध लिया हुआ है और इस भगोने में मैंने डेढ़ लीटर दूध पहले अलग से रखा है और हाफ लीटर दूध अलग करके रखा है। उसे बाद में बताऊंगी कैसे यूज़ करना है। तो इस भगोने में डेढ़ लीटर दूध है और अब इसे गैस पर हमें चढ़ा करके उबालना है। दूध के भगोने को गैस ऑन करके मीडियम फ्लेम करके मैंने चढ़ा करके रख दी है और इसे एक उबाल आने तक हमें गर्म करना है। इसे चलाते ही रहेंगे, नहीं तो ये थोड़ी सी भी जल जाएगी तो इसकी जो टेस्ट है Kalakand की वो बिल्कुल ही अच्छी नहीं लगेगी। इसीलिए थोड़ा इस पे ध्यान दे करके इसे उबाल आने तक चलाते रहें। ये देखिए इसमें उबाल आने लगे हैं, गैस को बंद कर देंगे। इस उबले हुए दूध को दो तीन मिनट छोड़ देंगे जिससे कि इसका टेम्परेचर डाउन हो जाएगा। फिर इसमें नींबू के रस या विनेगर डाल करके हमें इसे फाड़ना है। ये मैंने दो चम्मच नींबू का रस लिया हुआ है और इसमें आधा कप के करीब पानी डाल देना है। आपके पास नींबू का रस ना हो तो वाइट विनेगर भी डाल करके दूध को फाड़कर Paneer बना सकते हैं। दूध का टेम्परेचर थोड़ा डाउन हो गया है और अब इसमें नींबू के साथ हमने पानी मिला दिया था, वो थोड़ा-थोड़ा डालते जाएंगे और हल्के हाथों से घुमाते हुए इसे चलाते जाएंगे जिससे कि ये दूध जो है वो Paneer का फॉर्म होना शुरू हो जाएगा। इसमें और थोड़ा ये नींबू और पानी का सॉल्यूशन डाल करके इसे फाड़ना है। ये ध्यान रहे कि एक साथ बहुत ही नींबू के रस को ना डालें, या आप विनेगर डाल रहे हैं तो वो भी एक साथ नहीं डालें। और नींबू हो या विनेगर, सबके साथ पानी मिला करके ही उसका यूज़ करें। ये देखिए अब दूध काफ़ी अच्छी तरह से फट चुका है। इसका पानी कुछ ऐसा दिखता है, फटने के बाद थोड़ी ग्रीनिश जैसी हो जाती है और Paneer देखिए अलग हो गए हैं।
बहुत अच्छी तरह से ये दूध फट चुका है। अब हमें इसे छन्नी में छान लेना है। भगोने के ऊपर मैंने एक छन्नी रख दी है और इसके ऊपर जो हमने दूध को फाड़ा हुआ था उसे डाल देंगे। आप छन्नी के जगह कपड़े भी डाल सकते हैं, कपड़े में भी छान सकते हैं पनीर को। इस तरह से हम इस छन्नी में पनीर को डाल देंगे। पनीर को मैंने छन्नी से छान लिया है और इसके नीचे ये जो पानी है इसे आप बर्बाद ना करें। इसमें आप ग्रेवी बना सकते हैं सब्जी की, कढ़ी बना सकते हैं या आटा भी गूंद सकते हैं। तो ये हमारा पनीर अलग तैयार हो गया है। पनीर को अच्छी तरह से धो लिया है, इसकी खटास भी निकल गई है। अब इसे फोक की हेल्प से तोड़ते हुए मिक्स करेंगे, जिससे ये दाने दाने से बन जाएंगे। यदि आप चाहें तो हल्के हाथ से भी चूरा कर सकते हैं, जिससे कि इसकी पेस्ट ना बने। मैश करके इसका डो हमें नहीं बनाना है। इसके दाने दाने से दिखने चाहिए, तो इस तरह से आप इसे क्रम्बल कर लें। मैंने एक हेवी बॉटम का पैन लिया है और इसमें हाफ लीटर दूध डाल करके गैस को ऑन करके मीडियम टू लो फ्लेम रखा है और इस दूध को हमें लगातार चलाते हुए गाढ़ा करना है। जैसे कि आपको पहले ही बताया है कि मैंने कलाकंद बनाने के लिए दो लीटर दूध लिया हुआ है और डेढ़ लीटर दूध भगोने में डाल करके उसे फाड़ करके अलग पनीर बनाया और हाफ लीटर जो दूध बचे उसे इसमें डाल करके मैं गाढ़ा कर रही हूँ। अब दूध में उबाल आने लगे हैं। ये देखिए साइड में मलाई भी जमने लगी है, लेकिन हमें मलाई को भी साथ-साथ निकालते हुए इसमें मिक्स करते हुए इसे चलाते रहना है, जिससे ये और अच्छी तरह से गाढ़ी हो जाए। दूध को हमें चलाते हुए तब तक गाढ़ा करना है जब ये करीब आधी रह जाए, यानी हमने हाफ लीटर दूध लिया हुआ था तो गाढ़ी होने के बाद ये करीब ढाई सौ मिलीलीटर इसमें दूध बचेंगे। साइड में मलाई जमते जा रही है, इसे हमें साथ-साथ ही निकालते रहना है। इस मलाई को साइड में पपड़ी की तरह जमने ना दें, नहीं तो उसे कलाकंद थोड़े से हार्ड बन जाते हैं। देखिए दूध गाढ़ी हो चुकी है, ये करीब घट करके आधा हो चुका है। अब इसमें हमें चीनी डालना है। ये मैंने 100 ग्राम के करीब चीनी लिया हुआ है। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन कलाकंद में थोड़ी हल्की मीठी ही अच्छी लगती है। लेकिन इस चीनी को हमें एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा डाल करके इसे चला लेंगे। ये थोड़ी सी पतली हो जाएगी क्योंकि चीनी जैसे जैसे मेल्ट होती है वो पानी छोड़ने लगते हैं और दूध थोड़ी सी पतली हो रही है। इसे चलाते रहेंगे। अभी जो और बची हुई चीनी थी वो डाल करके हमें चला लेना है और इसे भी अच्छी तरह से मेल्ट होने देना है। ये ध्यान रखें कि जब भी आप चीनी मिलाएं उसे अच्छी तरह से मेल्ट होने दें, उसके बाद ही जो हमने पनीर बना करके रखा है उसे मिलाएं। अगर चीनी अच्छी तरह से मेल्ट नहीं होगी तो पनीर के साथ वो अच्छी तरह से मिक्स नहीं होती है और खाते समय दांत के बीच में चीनी के टुकड़े आ जाते हैं। इसलिए अच्छी तरह से चीनी को हमें दूध के साथ मेल्ट होने देना है, उसके बाद ही इसमें पनीर डालना है। अब इसमें आधी टीस्पून के करीब इलायची के पाउडर डाल देंगे और इसे मिला लेंगे। अब इस पनीर को हमें इसमें मिलाना है। इसे हमने क्रम्बल करके रखा हुआ है। अब इसके साथ ही मिला करके अच्छी तरह से मिलाते हुए चलाते जाएंगे और थोड़ी देर पका लेना है। ये देखिए अब सब मिल करके अच्छी तरह से पक गई है। अब इसे निकाल लेंगे। निकाल करके जल्दी से ट्रे में हमें जमने के लिए डाल देना है। ये जब इस तरह की हो जाए तो आप गैस को बंद कर दें। अब इसे ग्रीस किए हुए ट्रे में डाल देंगे। इसे हमें जल्दी जल्दी ट्रे में डाल देना है। इस तरह से इसे दबाते हुए फैला लेंगे और इसके ऊपर थोड़े से कटे हुए बादाम से मैं इसे गार्निश कर देती हूँ। अब इसे तीन से चार घंटे के लिए ठंडे होने के लिए, सेट होने के लिए हमें छोड़ देना है। ठंडी होने के बाद कलाकंद अच्छी तरह से सेट हो गई है। इसे कट कर लेंगे। ये बहुत ही सॉफ्ट बनी है, अंदर से बहुत ही रसीली है, इसीलिए थोड़ा सा ध्यान से हमें कट करना है। अब हम इसे इस तरह से निकालते हैं। देखिए कितना अच्छा पीस निकल करके आया है। अब इसे नाइफ की हेल्प से दूसरे प्लेट में निकाल लेते हैं और सर्व कर लेते हैं। कलाकंद बनाते समय हमें कुछ बातों का ध्यान रखना होता है। जब इसके पनीर हम बनाते हैं, चाहे आप नींबू या विनेगर जिस भी चीज़ का यूज़ करें, उसे बहुत ज़्यादा ना डालें, नहीं तो ये हार्ड हो जाएंगे।
और इसे बनाते समय फ्लेम को लो ही रखना चाहिए, नहीं तो इसकी कलर जो है कलाकंद की वो डार्क हो जाएगी। और यदि कलाकंद थोड़ी हार्ड भी बन जाए तो कोई बात नहीं, उसमें दो तीन चम्मच दूध डाल करके आप इसे बना सकते हैं, तब ये थोड़ी सॉफ्ट बनेगी। तो इस तरह से आसानी से हम कलाकंद घर में बना सकते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया कलाकंद बन करके तैयार हो गया है। बिल्कुल दानेदार कलाकंद, सॉफ्ट और बहुत ही मुलायम रस से भरी हुई कलाकंद बनी हुई है। इसे आप फ्रीज में पाँच से छः दिन रख सकते हैं, लेकिन इसे ढक करके रखें तो यह काफ़ी सॉफ्ट और अच्छी बनी रहेगी। तो आप भी एक बार इसे ज़रूर ही छोटी छोटी बातों का ध्यान में रख करके बनाएंगे तो बहुत ही बेहतरीन बनेगी। यदि मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें प्लीज़। तो फिर चलिए मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।